नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Ultimate Knowledge पर दोस्तों, अपनी आज की इस रीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हनुमान जी के बारे में अपनी आज की इस रीडियो में हम लोग जानेंगे हनुमान जी से जुड़ी हुई एक ऐसी चौपाई के बारे में जिस चौपाई को यदि आप रोजाना पढ़ते हैं तो आप देखेंगे आपके जीवन से हर परकार की समश्या और हर परकार के संकट अपने आपी दूर होने लगते हैं यदि बात करें हिंदू धर्म की तो हिंदू धर्म के अंतरगत हनुमान जी सर्वशाली देखताओं में एक कहे जाते हैं कहते हैं कि जब हनुमान जी की किरपा बरसना शुरू होती है तो इस संसार में उस व्यक्ति का कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता जो व्यक्ति एक बारी हनुमान जी से जुड़ा समझे उसकी सभी परिशानिया और कस्ट अपने आपी दूर होने लगते हैं इसलिए कहा गया है कि चारो जुग परताब तुम्हारा है प्रसिद जगत उजियारा जो कोई भी व्यक्ति हनुमान जी से जुड़ जाता है उसके सभी संकट और उसकी परिशानिया अपने आपी दूर होने लगती है इसलिए प्रति दिन हनुमान चालिसा पढ़नी चाहिए प्रति मंगलवार को हनुमान जी का ब्रत रखना चाहिए हनुमान जी के मंदिर जाना चाहिए और साथी साथ हनुमान जी की भक्ति तो जरूर करनी चाहिए जैसा कि आप सब लोग जानते हैं हनुमान जी भी स्वयम राम जी के बहुत बड़े भक्त हैं इसलिए हनुमान जी अपने भक्तों की भी बहुत जल्दी सुनते हैं तो चलिए जानते हैं कि आखिरकार हनुमान जी की वो कौन सी चौपाई है जिसका पाठ हमें नित्य दिन करना चाहिए हनुमान जी इस कल्यूग में सबसे ज़्यादा जागरित और शाक्षात्र देपता है कल्यूग में हनुमान जी की भक्ति ही लोगों को दुख और संकट से बचाने में काफी सक्षम है यदि आप लोग किसी देवी देपता का मंत नहीं जानते तो कोई बात नहीं बहुत से लोग अपने जीवन में चमतकार के लिए तांत्रिकों के और दूसरे लोगों के चक्कर में इधर उधर भटकते रहते हैं लेकिन हनुमान जी की भक्ति और हनुमान चलिसा पढ़ने से आप हर प्रकार की बाधाओं और संकट से बचे रहते हैं अपनी आज क इस वीडियो में हम आपको इस चौपाई के वारे में बताने जा रहे हैं यदि आप इस चौपाई को नियमी तोर पर पढ़ते हैं तो आप देखेंगे आपके जीवन में चमतकारिक परिवर्तन होने लगेंगे दोस्तों चौपाई कुछ इस प्रकार से है सब सुक लहे चौपाई को पढ़ते हैं तो आप देखेंगे आपके जीवन में चमतकारिक परिवर्तन होने लगते हैं इस चौपाई का अर्थ कुछ इस प्रकार से है जो भी आपकी शरण में आते हैं उस सभी को आनंद प्राफ्थ होता है और जब आप रक्षक हैं तो फिर डर किस बात का जी हाँ जब हनुमान जी ही आपके रक्षक बन कर आपकी रक्षा करने के लिए तयार है तो आपको किसी भी बाधा या फिर किसी भी परिशानी से परिशान नहीं होना चाहिए हनुमान जी स्वयम आपकी सहायता के लिए तयार रहते हैं दोस्तों इस कल्यूग में हनुमा जी की भक्ती बहुती फलदायक मानी गई है अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही आशा करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आप सब लोगों को अच्छी लगी होगी वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद